हलो एबरिवान कैसे हो अभी मैं आपको जो पॉइंट बताऊंगा उसको केरफुली सुनना है क्योंकि वो आपके जेए मेंस 2024 के लिए वेरी वेरी इंपोर्टेंट है तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि अपडेट इट सेलिवस किया है तो धिहां से देखो बेटा अपडेट सेलिवस में नहीं केश्टु क्या में अगर मैं बात करूँ तो physical chemistry से ये तीन चेप्टर अपका का remove हो गया states of matter आपका remove हो गया पूरा that is gases state के नाम से भी लोग उसको जानते हैं जिसमें आप ideal gas equation टीवीज कर टो एनाटी के बारे में बात करते थे वो वाला chapter पूरा का पूरा remove हो गया similarly solid state 12th का जो chapter था वो भी पूरा का पूरा remove हो गया है तीसरा surface chemistry ये भी आपका remove हो गया है तो physical chemistry से ये 3 chapter completely remove हो गया है उसके बाद कुछ-कुछ सब topics हटाए गया है जैसे mole concept में significant figure है, precision है, accuracy वाले थे तो वो सब हटा दिये गया है similarly atomic structure में Thomson and Rutherford model के जो basic points अब थे वो सब हटा दिये गया है and thermodynamics में third law of thermodynamics हटाया गया है तो ये point दियान दियाना, ये chapter सब या ये सब topics remove हो है physical chemistry में similarly अगर मैं inorganic में बात करूँ तो inorganic में metallurgy chapter आपका remove हो गया है hydrogen chapter पूरा completely हटा दिया S block पूरा completely हटा दिया P block में पूरा आपको नहीं पढ़ना है P block में simple general introduction वाला part पढ़ना है जिसमें electronic configuration से related है या जो some trend है जो कि already periodic table में हम लोग cover कर लेते हैं तो वाला part रहने दिया गया है या फिर जो हर group का parallelement anomalous behavior सो करता है तो वो है बाकि जतने भी उसके compound या उसके preparation वो सब आपका हटा दिया गया polymer हटा दिया गया chemistry in everyday life इसको भी हटा दिया गया तो समझ गे बाद तो finally अब आपकी chemistry में chapter कितने बचे physical में total 8 बच गए कौन-कौन mole concept आपका बच गया वो आपको पढ़ना है atomic structure आपका बच गया उसके बाद आपका अगर 12 में आ जाए तो solution, chemical kinetics, electrochemistry, redox ये 6 chapter हो गए right और thermodynamics आपका रहे गया वो आपको पढ़ना ही है तो ये total 8 chapter है जो physical में बचे हुए आपके वैसे ही inorganic में बेटा अब बहुत easy हो गया है सिरिफ 3.5 chapter बच आपको पढ़ने को 3.5 में कौन? एक तो periodic table हो गया एक D and F block एक coordination, ये 3 हो गए और half क्यों लिखा? क्योंकि P block का कुछ ही part पढ़ना बाकी most of the part तो removed है और वैसे ही organic में 8 chapter अपने को पढ़ने right, कौन-कौन सा वही GOC पूरा right उसके बाद आपका hydrocarmon वाला फिरीधर 12 के alkyl halide, aryl halide वाले, alcohol phenol ether aldehyde ketone और carboxylic acid, amine septor and biomolecule ये वाले सब आपको पढ़ने हैं तो ये तो आपको idea clear हो गया, now ये video lecture बनाने का जो man reason ने बेटा, कि अब अब ध्यान से देखो अगर chemistry इतना easy हो गया है, तो उसमें 75 plus marks लाना बहुत easy है आपके लिए क्यों, क्योंकि ये जो गयान आपको दे रहा है, वो एक chemistry का expert दे रहा है, वो सर खुद J.Mans को clear कियो है right, तो आप उनसे गयान ले, बाकी लोगे से गयान लेने का कोई मतलब नहीं बनता है, तो ध्यान से समझो अगर आप चाहते हो chemistry में 25 पलस, तो आपको कुछ नहीं करना है, daily दो video lecture देखना है, क्योंकि मेरा जतना भी video lecture है, on an average 20 minute में वो complete होगा, क्योंकि just मैंने to the point, to the concept बात किये हैं, फालतों की बाते नहीं किये हैं, तो two video lecture आपको daily का देखना है, उसके अच्छे से notes बना लेना है, को 75 पलस लाने से कोई नहीं रोख सकता है, second point कि आपको ये क्यों करना चाहिए, तो वही हमने समझाया, कि ये जो video lecture create किया गया है, वो एक chemistry expert के दोरा, जो tricks के बादसा माने जाते हैं, पूरी chemistry को बेटा, physical हो, inorganic हो, organic हो, सबको मैंने अपने simple trick से connect किया, एक बार आप देखोगे, तो आपको बहुत interesting लगेगा, very concept चलोंगे, आपके question बहुत easy and बहुत fastly solve होंगे, क्योंकि exam में आपको सही option टिक करने के marks मिलेंगे, कैसे solve किया, उसके marks नहीं मिलेंगे, right, इस point पे ध्यान रखना, less time, और more marks अगर video lecture create नहीं किया है, बिल्कुल एक अपने concept से, एक अपने trick से, अलग तरीके से video lecture create किया है, एक very important point, जिसको आपको समझना और सुनना दोनों जरूरी है, क्यों, क्योंकि मैंने जो video lecture create किया है, वो आपके NCRT के according नहीं है, like अगर आप उसमें search करोगे playlist में, alkyl halide, aryl halide, तो ऐसा नहीं मिलेगा, हमने क्या किया है, कि एक concept, जहां आप पे भी पूरी chemistry में use हुए है, उस सारे को उसी concept में discuss करने की कोशिश किये, तो इसलिए आपको confuse नहीं होना है, उसमें पूरा का पूरा chemistry completed है, 120 video lecture में, तो आपको concept के according जाना है, playlist created है, उसके according जाना आपको, और आपको सारे video lecture को बरावर follow करना है, मैं वैसा नहीं गया हूँ, कि alcohol phenol ether के एक बना दे, एक aldehyde की tone के बना दे, ऐसा मैंने नहीं किया है, जितना भी concept, पूरी organic chemistry में, चाहे वो 11 के और 12 के और जहां पर use हुआ है, उन सब को मैंने pick up करकरके, एक concept बनाया, और उसको clear कर दिया, उस पे based application problem लेकरके, समझाया भी है, तो इस point को ध्यान में रखना, कि हमने जो playlist create किया, जिसमें GOC 1 and 2, ये पूरा completed है, ये mostly सब जगा मिल जाएंगे, उसके बाद name reaction के नाम से एक playlist है, जिसमें only, जितनी भी पूरे 11 और 12 के NCRT में, जितनी भी name reaction है, सब एक जगा पर आपको मिल जाएंगे, फिर एक organic oxidation के नाम से बनाया है, जिसमें पूरी organic chemistry में, जहां जहां पर oxidation की reaction है, उसका concept देते हुए, उसको समझाने की कोशिश किया है, वैसे ही must watch reaction, वो reaction जो एक concept पर 100 reaction की जा सकती है, या that is very important, जिसपे बेस प्रॉब्लम आते हैं, तो उसको must watch reaction के नाम से बनाया है, organic reduction, again पूरी organic chemistry में, जहां जहां पर reduction लोड़ा, सब एक जगा पर connected है, and biomolecule, तो ये total 6 playlist हैं, तो ऐसा must हो जहना, कि सर ने alkyl halide, alcohol phenol ether, aldehyde ketone, ये सब नहीं पढ़ाया, ऐसा नहीं है बेटा, सब इसमें connect किया, यही मैं कहना चाहरा हूँ, कि ये एक expert के द्वारा बनाया गया, इसलिए आपको समझना, हमारा concept बस एतना ही है, question हमें करने से मतलब है, वो question किस chapters आया, उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, और ये सारा आपको, एक main playlist organic में मिल जाएगा, organic के अंदर ये सब हैं, और ये name playlist के बने हुए हैं, तो ये ध्यान रखना, इसलिए ऐसा नहीं कि मैंने किसी chapter को छोड़ा है, सारे chapter सारे chemistry में complete है, just you have to watch and enjoy it, thank you.